हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका अपने speducationpoint चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम 17 मई के महत्वपूर्ण current affairs पर चर्चा करेंगे जो आपके एग्जाम्स की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे और आपको सीधे तौर पर एग्जाम्स में दिखाई देंगे। इससे पहले आपके लिए मोटिवेशनल कोड जो आपको काफ़ी ऊर्जावान बनाएगा। मोटिवेशनल कोड है कि कोशिश कर हल निकलेगा। क्या कोशिश कर हल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा। कोशिश जारी रख कुछ कर गुजरने की, कोशिश जारी रख कुछ कर गुजरने की, जो है आज थमा थमा सा कल चल निकलेगा, जो है आज थमा थमा सा कल चल निकलेगा। तो ये मोटिवेशनल कोट था फ्रेंड्स, जो आपको काफ़ी ऊर्जावान बनाएगा और आपको आगे तैयारी करने में काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलते हैं अपने सेशन की ओर, और आज का पहला ही क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इससे पहले फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और लोगों तक शेयर करें। तो पहला क्वेश्चन आईएमपी, किस राज्य सरकार की पुलिस ने या किस राज्य की पुलिस ने मिशन हौसला, कौन सा मिशन हौसला प्रारंभ किया है? तो वह है उत्तराखंड। कौन सा राज्य है? उत्तराखंड पुलिस के द्वारा मिशन हौसला शुरू किया। डिटेल देख लेते हैं कि उत्तराखंड पुलिस ने लोगों को कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए ऑक्सीजन, बेड, वेंटिलेटर, प्लाज्मा प्राप्त करने में मदद करने के लिए मिशन हौसला प्रारंभ किया है। ठीक है, कौन क्या क्या इसमें जो है पुलिस उपलब्ध करवाएगी? तो ऑक्सीजन करवाएगी, बेड, वेंटिलेटर, प्लाज्मा, ठीक है, ये सब उपलब्ध कराएगी। इसके अलावा पुलिस मिशन और इस जो पुलिस मिशन है और राशन के हिस्से के रूप में जनता को कोविड नाइन्टीन प्रबंधन के लिए दवाएँ और राशन भी उपलब्ध कराने में मदद करेगी। ठीक है, ये मिशन हौसला उत्तराखंड सर, पुलिस द्वारा शुरू किया गया। और वो उत्तराखंड के बारे में देख लेते हैं। उत्तराखंड के वर्तमान जो मुख्यमंत्री वह तीरथ सिंह रावत हैं। ठीक है, तीरथ सिंह रावत है और वहाँ की जो राज्यपाल हैं वह बेबी रानी मौर्य हैं। कौन है? बेबी रानी मौर्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि synthetic, synthetic cannabinoids, synthetic cannabinoids पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो पहला देश कौन सा है? वह है चीन। कौन है? चीन इसका पहला देश बन गया है। ने डिटेल देख लेते हैं कि चीन सभी सिंथेटिक कैनबिनोइड्स पदार्थों पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। यह प्रतिबंध एक जुलाई से लागू होने की संभावना है। यह कदम तब उठाया गया जब चीन दवा के निर्माण और तस्करी पर अंकुश लगाने की कोशिश की गई है। ठीक है, सिंथेटिक कैनबिनोइड्स अधिक छलावरण वाले होते हैं। कैसे होते हैं? अधिक छलावरण वाले होते हैं क्योंकि इनमें कुछ ई सिगरेट के तेल में पाए जाते हैं और कुछ विभिन्न फूलों की पंखुड़ियों या पौधों के तनों पत्तियों में बने कट तंबाकू में पाए जाते हैं। सिंथेटिक सिंथेटिक कैनबिनोइड्स सबसे अधिक दुरुपयोग वाले नए मनोसक्रिय पदार्थों में से बन एक बन गया है। ठीक है, ये एक सक्रिय पदार्थ है। इसमें कैन कैनबिनोइड्स पदार्थ समाज के लिए क्या है, गंभीर खतरा है, इसीलिए इसको बैन किया गया है। जहां ऐसे पदार्थों का दुरुपयोग जानबूझकर चोटों और ख़राब ड्राइविंग जैसी घटनाओं को जन्म देता है। ठीक है, तो ये था चीन, इसका आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन और वेरी वेरी आईएमपी ये क्वेश्चन होगा फ्रेंड्स, एग्जाम में किसी न किसी एग्जाम में आपको ज़रूर ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्वेश्चन है कि कॉप छब्बीस यानी कॉप ट्वेंटी सिक्स पीपल्स एडवोकेट के लिए किसे नामित किया गया है? तो वह कौन है? वह है सर डेविड एटनबरो। किसको नामित किया गया है? सर डेविड एटनबरो को नामित किया गया है पीपल्स एडवोकेट्स के लिए। डिटेल देख लेते हैं कि विश्व प्रसिद्ध प्रसारक और प्राकृतिक इतिहासकार सर डेविड एटनबरो एटनबरो को इस नव इस साल नवंबर में ग्लासगो, कहाँ पर? ग्लासगो इंग्लैंड में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन यूके प्रेसिडेंसी के कॉप 26 पीपल्स एडवोकेट नामित किया गया है। ठीक है, एटनबरो ने पहले ही यूके और दुनिया भर में लाखों लोगों को जलवायु परिवर्तन पर कार्य करने और आने वाली पीढ़ियों के लिए ग्रह की रक्षा करने के लिए अपने जुनून और ज्ञान के साथ प्रेरित किया है। ठीक है, फिर कॉप जो 26 है, कॉप 26 का जो आयोजन है, छब्बीसवां आयोजन है, यह कहाँ पर होगा? यह ग्लासगो इंग्लैंड में होगा। पच्चीसवां कहाँ पर हुआ था? तो पच्चीसवां स्पेन की राजधानी मैड्रिड में हुआ था। ठीक है, ये क्या है? संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन एक सम्मेलन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में पीएम किसान सम्मान निधि की कौन सी किस्त जारी की गई है? तो वह कौन सी किस्त जारी की गई है? तो आठवीं किस्त। कौन सी आठवीं किस्त जारी की गई? फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का लेने का उद्देश्य मेन है कि आप इस जो पीएम किसान सम्मान निधि है इसके बारे में जानकारी लेना है। ठीक है, तो इसकी जो डिटेल है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की आठवीं किस्त जारी कर दी है। ये भारत सरकार छोटे और सीमांत किसानों के खाते में छः हज़ार रुपये प्रति वर्ष देती है और यह तीन किस्तों में ट्रांसफ़र किया जाता है, दो दो हज़ार रुपये की। ठीक है, फिर इसकी जो यह शुरुआत है, इसकी शुरुआत सन 2018 में की गई थी प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना की, और यह योजना उन किसानों को वित्तीय सहायता प्रदान करती है जिनके पास दो हेक्टेयर तक भूमि का स्वामित्व है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन वेरी वेरी आईएमपी, आपको ये क्वेश्चन जरूर नोट करना चाहिए। फॉर्चून की दुनिया के 50 महानतम नेता में 2021 की सूची पर शीर्ष में कौन रहा है? तो वह कौन है? जेसिंडा अर्डर्न। अर्डर्न कौन है? जेसिंडा अर्डर्न, यह न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री। डिटेल देख लेते हैं कि विश्व के 50 महानतम नेताओं की सूची में न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री जेसिंडा अर्डर्न शीर्ष पर रही हैं। वहीं कोविड नाइन्टीन महामारी में वास्तव में अभूतपूर्व समय के बीच कुछ अलग करने का इन्होंने प्रयास किया था और भारत की बात करें तो इस सूची में भारत के एकमात्र व्यक्ति कौन है? भारत में श्री सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अदान अदार पूनावाला। कौन है? अदार पूनावाला। यह जो है शीर्ष दस यानी दसवें नंबर पर ये आए हैं इस लिस्ट में, ठीक है। ये वन से फाइव तक ये लिस्ट है, आप देख लीजिएगा फ्रेंड्स। इसकी जो पीडीएफ है आप प्राप्त करने के लिए हमारे telegram चैनल से जुड़े, जिसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डब्ल्यू एच ओ ने कोरोन भारतीय कोरोना वायरस संस्करण को ग्लोबल वेरिएंट ऑफ कंसर्न के रूप में वर्गीकृत किया है, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है friends B dot one dot one six seven, B dot one dot six one seven, ये इसका आंसर होगा। इसकी डिटेल देख लेते हैं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत में पाए जाने वाले एक कोरोना वायरस वेरिएंट को वैश्विक वेरिएंट ऑफ कंसर्न के रूप में वर्गीकृत किया है और इस वेरिएंट को B dot one dot six से सिक्स वन सेवन नाम दिया गया। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार यह वेरिएंट पहले से ही तीस पहले से ही तीस से अधिक देशों में फैला फैल चुका है और यह यह अन्य वेरिएंट की तुलना में अधिक ट्रांसमिसिबल है। इस वेरिएंट को डबल म्यूटेंट वेरिएंट भी कहा जाता है। यह पहली बार यूनाइटेड किंगडम के स्वास्थ्य अधिकारियों द्वारा पहचाना गया है। B B dot one dot six one seven variant W H O द्वारा वर्गीकृत कोरोना वायरस का चौथा वेरिएंट है और इसके दो उत्परिवर्तन हैं, जिन्हें E four eight four Q और L four five two R नाम दिया गया है, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ के बारे में देख लेते हैं। डब्ल्यू एच ओ के बारे में इसकी स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी, ठीक है। और यह संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है जो अंतर्राष्ट्रीय सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए जिम्मेदार है, ठीक है। इसका जो मुख्यालय है यह कहाँ पर है? यह स्विट्ज़रलैंड के जिनेवा में है और इसके जो अध्यक्ष हैं वह टेड्रोस अधोनाम गेब्रेयसस हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और काफ़ी इम्पोर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन को आप मान के चले किसी न किसी एग्जाम में आपको ज़रूर दिखेगा कि पुमोरी चोटी पर पहुंचने वाली पहली महिला कौन बनी है? कौन सी चोटी है? पुमोरी। ये माउंट का ही, ये माउंट एवरेस्ट का ही एक पार्ट है पुमोरी। अभी तक इसमें कोई नहीं गया। ये पुमोरी पर चढ़ने वाली पहली महिला बन गई हैं। तो ये इनका नाम है बलजीत कौर। कौन है? बलजीत कौर। डिटेल देख लेते हैं कि एक साथ दो महिला, लेकिन बलजीत कौर दो महिलाएँ लगभग थोड़े थोड़े अंतराल के बाद चढ़ी, लेकिन सबसे पहले पुमोरी चोटी पर कौन चढ़ा है? वह बलजीत कौर है, ठीक है। दो महिलाएँ चढ़ी हैं, लेकिन जो दूसरी हैं गुणमाला शर्मा, ठीक है। गुणमाला शर्मा जो है यह बात कुछ टाइम, घंटे या दो घंटे बाद चढ़ी हैं, ठीक है। तो बलजीत कौर पहली महिला बन गई हैं ठीक है, पुमोरी चोटी पर चढ़ने वाली और हिमाचल प्रदेश की हैं, जबकि दूसरी महिला कुछ ही समय बाद गुनवाला शर्मा है जो राजस्थान से संबंधित है। ठीक है, नेपाल नेपाल में माउंट पुमोरी जो इस ऊंचाई है इसकी सात हज़ार एक सौ इकसठ मीटर पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला बनने के लिए सभी बाधाओं को उग्र महामारी को टाल दिया है और एवरेस्ट मानसिफ का हिस्सा एक एक पहाड़ को फतह करने वाले पहले व्यक्ति भी थे। ठीक है, एवरेस्ट मानसिफ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, चर्चा में रहा हार्ट वीट बिल किस देश से संबंधित है? कौन सा हार्ट will, heart wheat bill? तो यह अमेरिका से संबंधित है। फ्रेंड्स, यह जो है हार्ट बीट बिल जो है यह छः सप्ताह के बाद जो गर्भपात कराते हैं उस पर रोक लगाई गई है। तो यह इसमें टेक्सास, अमेरिका का जो टेक्सास प्रांत है उसे हाल ही में हार्ट बिल जो है इसको पारित किया। छः सप्ताह के बाद गर्भपात पर रोक लगाना है और यह बिल भ्रूण के दिल के धड़कन का पता चलने के बाद गर्भपात को रोकता है, यानी लगभग छः सप्ताह में दिल की धड़कन बच्चे की चालू हो जाती है। ठीक है, भ्रूण भ्रूण के दिल की धड़कन का पता आमतौर पर गर्भधारण के छः सप्ताह के बाद चलता है। सबसे पहले अमेरिका में इसे सबसे पहले किस प्रांत में लागू किया गया था? तो यह कौन सा था? North Dakota heart beat bill pass करने वाला अमेरिका का पहला राज्य बना था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आज के क्वेश्चन फ्रेंड्स सभी आईएमपी हैं। ठीक है, तो एकमात्र भारतीय जिनको व्हिटली अवार्ड दिया गया है, व्हिटली अवार्ड को ग्रीन ऑस्कर के नाम से भी जाना जाता है। कौन सा व्हिटली अवार्ड को ग्रीन ऑस्कर के नाम से जाना जाता है? और एकमात्र भारतीय जिनको यह अवार्ड दिया गया वह है नुंकलू फोम। कौन है? नुंकलू फोम। यह कहाँ के हैं? यह नागालैंड के। डिटेल देख लेते हैं कि 2021 में व्हिटली अवार्ड नागालैंड के नुकलू फोम ने जीता है और यह पुरस्कार पाने वाले वह एकमात्र भारतीय हैं। ठीक है, इसे ग्रीन ऑस्कर, जो व्हिटली पुरस्कार है इसको ग्रीन ऑस्कर के नाम से भी जाना जाता है। पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है। नुकलू फोम को नुकलू फोम को जो ये अवार्ड दिया गया वह अमूर फाल्कन पक्षी, किसके? अमूर फाल्कन पक्षी के संरक्षण के लिए दिया गया है। व्हिटली फंड फॉर नेचर ने उन्नीस सौ चौरानवे में इस अवार्ड की स्थापना की थी। नुकलू फोम, नुकलू फोम के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। नुकलू फोम जैव विविधता गलियार, शांति गलियारा बनाए, बना रहे हैं। नुकलू फोम को नागालैंड के Amur falcon man, Amur falcon man के नाम से किसको जाना जाता है? नुकलू फोम को, नागालैंड के। ठीक है, और नागालैंड को फाल्कन कैपिटल ऑफ वर्ल्ड, क्या फाल्कन कैपिटल ऑफ वर्ल्ड के नाम से किसको जाना जाता है? नागालैंड राज्य को। इसे आई आई यू सी एन द्वारा कम चिंताजनक के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने कोरोना पीड़ित पत्रकारों को मुफ्त इलाज करवाने की घोषणा की है? तो वह मध्य प्रदेश सरकार ने ऐसी की है।
डिटेल देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार ने पक्षकारों के ही, पत्रकारों के हितों में एक अहम फैसला लिया है। सरकार ने तय किया है कि प्रदेश के, प्रदेश में अगर कोई पत्रकार या उसके परिवार का कोई भी सदस्य कोरोना से पीड़ित होता है तो उसका इलाज सरकार द्वारा करवाया जाएगा। और ख़ास बात यह है कि इस फैसले में अधिमान्य और गैर अधिमान्य दोनों प्रकार के व्यक्ति शामिल हैं, ठीक है। और मध्य प्रदेश में अधिमान्य और गैर अधिमान्य पत्रकार साथियों को पहले भी इस पत्रकार बीमा योजना के तहत इलाज की व्यवस्था दी गई है। पत्रकार कल, पत्रकार कल्याण योजना के जरिए उन्हें सहायता दी जा रही है। इससे पहले प्रदेश में सरकार कोरोना के से गरीबों के मुफ्त इलाज का भी फैसला ले चुकी है और प्रदेश में शुरू की गई मुख्यमंत्री कोविड कल्याण योजना के तहत अब तक संबद्ध 419 निजी अस्पतालों में 2280 कोविड मरीजों का निःशुल्क इलाज किया जा रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज का सेशन यहीं समाप्त करते हैं। ठीक है, जो क्वेश्चन आईएमपी थे वह समाप्त हुए और मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन पर। फ्रेंड्स, इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पर। Thank you.